गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, अभी हमने पाठ दो अभ्यास सागर के तेरह प्रश्न किए थे। अब है चौदहवां प्रश्न। आपको बॉक्स में कुछ शब्द दिए गए हैं, जैसे पुस्तकें, सड़कें, चित्रों, फलों, चिट्ठियों। इन शब्दों को बोल बोल कर पढ़िए और आपने इससे संबंधित कुछ प्रश्न बताने हैं। इन शब्दों के अंतिम अक्षर को बोलते समय आवाज़ कहाँ से निकलती है? बच्चों, जब हम इन शब्दों का उच्चारण करते हैं तो आवाज़ मुँह और नाक दोनों से निकलती है। तो उत्तर होगा मुँह और नाक से। हमारा अगला वाक्य है, पहले बताए गए नियम के अनुसार इन अक्षरों पर कौन सा चिन्ह आना चाहिए? तो बच्चों, पहले आपको मैंने नियम बताया था कि जब किसी वर्ण को बोलते समय आवाज़ मुँह और नाक दोनों से निकलती है तो उस वर्ण के ऊपर चंद्र बिंदु लगाया जाता है। और चंद्र बिंदु को व्याकरण की भाषा में हम क्या कहते हैं? अनुनासिक। तो यहाँ पर अनुनासिक का प्रयोग होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर अनुनासिक का प्रयोग नहीं हो रहा। तो नियम के अनुसार इन अक्षरों पर चिन्ह कौन सा आना चाहिए था? अनुनासिक। ठीक है, आगे आपको एक नियम और बताया जाएगा कि यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग क्यों हो रहा है। अगला प्रश्न है, इन अंतिम अक्षरों पर कौन सा चिन्ह लगा हुआ है? इन अंतिम अक्षरों पर अनुस्वार का चिन्ह लगा हुआ है। बच्चों, यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग क्यों हो रहा है? इससे संबंधित एक नियम है कि यदि किसी वर्ण को बोलते समय आवाज़ मुँह और नाक दोनों से निकले, मगर शिरोरेखा के ऊपर कोई भी मात्रा हो तो वहाँ पर अनुनासिक की जगह अनुस्वार का प्रयोग किया जाएगा। इसी कारण यहाँ पर अनुनासिक का प्रयोग ना होकर इन शब्दों पर अनुस्वार का प्रयोग किया गया है। अब हमारा अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों में अनुस्वार अथवा अनुनासिक चिन्ह लगाइए। बच्चों, इसका उच्चारण करते ही पता चलता है, पहला शब्द संपादक अनुस्वार, मैंने अनुस्वार का प्रयोग है, तिथियों अनुस्वार का प्रयोग है, पूंछ मुँह और नाक दोनों से आवाज़ निकल रही है तो चंद्रबिंदु, कुर्सियाँ चंद्रबिंदु, सुंदर अनुस्वार, इसमें पंचम वर्ण का प्रयोग है, मालाओं अनुस्वार, कारें, अनुस्वार, ऊँचा चंद्रबिंदु। बच्चों, जब आप अपनी पीडीएफ खोलेंगे तो वहाँ पर आपको ये प्रश्न सभी नज़र आएँगे और आप इन्हें याद करेंगे।